अगले Question में देखो, एक कुत्ता छह किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से दौड़ता है और उसे पिचहत्तर मीटर भुजा वाले वर्गाकार मैदान के चक्कर लगाने में कितना समय लगता है, ठीक है। तो यहाँ पे आप देखो कि छह किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से दौड़ रहा है और मुझे साइड दे रखी है वो मीटर में दे रखी है, तो मैं क्या करूँगा, किलोमीटर प्रति और जो दे रखा है उसको मीटर में चेंज कर लेता हूँ, मीटर पर सेकंड में। तो छः किलोमीटर पर आवर है, इसको मैं मीटर पर सेकंड में चेंज करने के लिए कितने से मल्टीप्लाई करूंगा, मैं करूंगा पाँच बटा अठारह से, तो ये मेरा आ जाएगा पाँच बटा तीन मीटर पर सेकंड। ये क्या होगी, स्पीड हो गई, ठीक है। <coughs> अब मुझे स्पीड मिल गई है। अब मुझे पूछा है कि पचहत्तर मीटर भुजा वाले वर्गाकार मैदान के चारों ओर चक्कर लगाना है, तो टोटल कितनी डिस्टेंस भागेगा। ये एक वर्गाकार मैदान है जिसकी साइड पचहत्तर है, तो टोटल कितना भागेगा, पिचहत्तर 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 पिचहत्तर, पिचहत्तर इंटू चार, तो टोटल भागा वो पिचहत्तर इंटू चार डिस्टेंस, ठीक है। ये डिस्टेंस आ गई मेरी। अब देखो मुझे निकालना क्या है, कितना टाइम लगेगा इतनी डिस्टेंस भागने में, तो टाइम निकालना है आपको। आपको पता है टाइम इक्वल टू क्या होता है मेरा, टाइम इक्वल टू क्या होता है, डिस्टेंस अपॉन स्पीड, ठीक है। डिस्टेंस क्या आ गई, पिचहत्तर इंटू चार डिवाइड बाय स्पीड क्या आ गई, फाइव बाय थ्री, ठीक है। अब देखो यहाँ पे ध्यान से देखना कि मैंने डिस्टेंस किस में ली थी, डिस्टेंस ली थी मैंने मीटर में, और स्पीड किस में ली थी, मीटर पर सेकंड में। तो मीटर से मीटर कट गया, और जो ये वैल्यू आ रही है ये क्या आ रही है, ये वैल्यू आ रही है मेरी सेकंड्स में, ठीक है। मुझे आंसर पूछा है मिनट में, ठीक है। तो पहले मैं देख लेता हूं कि जो सेकंड्स आ रहे हैं उसको अगर मैं सिक्सटी से डिवाइड कर दूंगा तो क्या आ जाएगा, मिनट आ जाएगा मेरा। तो अब इस वैल्यू को सिक्सटी से डिवाइड और कर दो। देखो मेरा मानना ये है कि पहले से काटा छाटी मत करके और इसको बड़ा मत बनाओ। यहाँ पे ना आप सीधा पहले अभी लिख दो पचहत्तर इंटू चार divide by five multiply by three और divide by sixty. Divide by sixty इसलिए किया कि हमको इसको मिनट में चेंज कन्वर्ट करना है, ठीक है। अब आप ध्यान से देखो, तीन का भाग गया यहाँ पे बीस बार, ठीक है, चार का भाग गया फिर से पाँच बार, पाँच इंटू पाँच पच्चीस हुआ, पच्चीस पचहत्तर से कट गया कितनी बार, तीन बार, ठीक है। तो सीधा मेरा आंसर आ गया तीन मिनट, जो मुझे ऑप्शन सी में दे रखा है इस Question के, ठीक है। तो इस टाइप से इस Question को सॉल्व करेंगे।